हेलो स्टूडेंट, आज की इम्पोर्टेंट सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस सेशन में हम बात करेंगे समास तथा इससे जुड़े हुए कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो इससे पहले हम कॉन्सेप्ट को देखेंगे। तो जिन बच्चों का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है उनको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, और जिन बच्चों का कॉन्सेप्ट क्लियर है उनका रिवीजन हो जाएंगे। तो चलिए फिर देर न करते हुए आज की क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा पहले थियरी सेक्शन कौन सा है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग समास पढ़ेंगे। समास क्या होता है हम लोग उसको समझेंगे। तो यहाँ कहा रहा है कि दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए शब्द जो होते हैं, जो सार्थक शब्द होते हैं, उसको समास कहते हैं। देखिए यहाँ पे पहले पॉइंट आप लोग नोट कीजिएगा, जो सब जो समास होते हैं वो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने होते हैं। कभी-कभी हमें क्या करता है, कंफ्यूज करने के लिए यहाँ वर्ड शब्द दे देता है, वर्ड। तो अगर वर्ड से बन बनते हैं फिर वर्डों से बनते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको बोलते हैं संधि। जब भी अगर स्टेटमेंट में हमें दिया है दो या दो से अधिक वर्डों से, तो वहाँ ऑप्शन आपका जो होगा संधि सही होगा। यहाँ दिया है शब्द तो यहाँ समास सही होगा। तो समास क्या होता है, दो या दो से अधिक शब्दों से बने हुए सार्थक शब्द। यहाँ सार्थक बात की गई है, उसको समास कहते हैं। आगे देख लेते हैं samas vigrah किसे कहते हैं। देखिए जब भी समास हम लोग करते हैं तो उसमें क्या होता है कि कई चीज़ों को मिला करके हम लोग एक वर्ड बोलते हैं। तो विग्रह मतलब क्या होता है, वही एक वर्ड जब हम लोग अलग-अलग करके देखते हैं तो उसको बोलते हैं samas vigrah. पढ़ लेते हैं थियरी। समस्त पदों के सभी पदों को अलग-अलग किए जाने की प्रक्रिया samas vigrah या व्यास कहलाती है। जैसे नील कमल का विग्रह करेंगे तो नीला है जो कमल, जैसे नील कमल तो आपका एक वर्ड हो गया, लेकिन अगर हम लोग उसको तोड़ेंगे तो हमारा आ रहा है नीला है जो कमल, ये हमारा क्या है, ये हमारा samas vigrah है। आगे देख लेते हैं। देखिए जब भी हम लोग समास तोड़ते हैं तो समास में हमेशा दो पद होते हैं। पहला जो पद होता है उसको हम लोग बोलते हैं पूर्व पद, और जो बाद का जो पद होता है उसको बोलते हैं हम लोग उत्तर पद। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, राजपुत्र में जो है पहला जो पूर्व पद है वो राज है और जो उत्तर पद है वो पुत्र है। तो राजपुत्र को तोड़ेंगे तो जो पहला पद है वो राज आएगा और जो उत्तर पद आएगा वो पुत्र आएगा। तो समझ लेते हैं। और जब भी समास होती है तो उसमें जो विभक्तियाँ होती है, जो बीच में जैसे का का शब्द आ गया, से आ गया, में, पे, पर, ये सब सारी चीज़ें आ गई, वो लुप्त हो जाती हैं। जैसे राजा का पुत्र है तो जब भी हम लोग उसको समास बनाएंगे तो हम लोग उसको संक्षेप में करेंगे तो राजपुत्र बनेगा, और जो ये का विभक्ति है उसका लोप हो गया, तो यहाँ है का विभक्ति का लोप हो जाता है। अब हम देखेंगे कि समास कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए जो समास होते हैं वो मुख्यतः छह प्रकार के होते हैं। हिंदी में हम लोग हमेशा छह प्रकार के ही समास पे टिक करेंगे, क्योंकि हमारे ऑप्शन में आता है कि समास कितने प्रकार का होता है, तो वहाँ आपका ऑप्शन चार भी रहता है, पाँच भी रहता है और छः भी रहता है। तो हमें किस पे टिक करना है, जो समास होते हैं मुख्यतः छः रूप प्रकार के होते हैं। पहला हो गया tatpurus samas, दूसरा हो गया कर्मधारय समास, तीसरा हो गया dwigu samas, चौथा हो गया द्वंद्व समास, पांचवा बहुव्रीहि, छठवां avyayeebhaw samaas. अब हम हम लोग इसके बारे में अब डिस्क्राइब करेंगे अच्छे से, एक एक के बारे में हम लोग अच्छे से पहले पढ़ेंगे। तो हमारा पहला जो समास है उसको बोलते हैं avyayeebhaw samaas. देखिए अव्ययी भाव मतलब होता है इसको अगर हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे तो इसका मतलब होता है अव्यय। अव्यय मतलब होता है जिसका व्यय ना हो, मतलब जिसको हम लोग तोड़ ना सकें। तो चलिए थियरी पढ़ लेते हैं। पहला पद मतलब पूर्व पद क्या हो, अव्यय हो तथा प्रधान हो। देखिए जो avyayeebhaw samaas होता है उसमें पूर्व पद जो है पूर्व पद होता है वो प्रधान होता है, तो वो उसे avyayeebhaw samaas हम लोग कहते हैं। जैसे हम लोग का जो एग्जाम्पल है प्रतिदिन, देखिए प्रति और दिन बना के मिला है प्रतिदिन, ये प्रतिदिन क्या है, समास है। और जो प्रति है वो क्या है, अव्यय है। तो जो पूर्व पद होता है या तो वो क्या होता है, उपसर्ग होता है या तो अव्यय होता है। हम जानते हैं जो उपसर्ग होते हैं वो शब्द के पहले लगते हैं, तो या तो जो है avyayeebhaw samaas में या तो पहला पद जो है वो अव्यय रहेगा या तो उपसर्ग रहेगा। दूसरा हम लोग देख लेते हैं आजन्म। देखिए आजन्म जब मिला है तो हम लोग बनाते हैं आजन्म, और इसमें जो आ है वो क्या है, अव्यय है, इसका हम लोग व्यय नहीं कर सकते, मतलब इसको तोड़ नहीं सकते हैं। दूसरा हम लोग देख लेते हैं कर्मधारय समास। देखिए जो कर्मधारय समास होता है उसका उत्तर पद प्रधान होता है। सबसे पहले तो क्वेश्चन यही पूछ देता है कि किस समास में कौन सा पद प्रधान है, कौन सा पद। तो हम लोग देखे थे कि जो हम लोग का avyayeebhaw samaas है उसमें पूर्व पद प्रधान है, लेकिन जो कर्मधारय समास होता है उसमें उत्तर पद प्रधान होता है। और देखिए जब भी उत्तर पद जो पूर्व पद और उत्तर पद जो होते हैं उसमें क्या होता है, उपमेय और उपमान का संबंध होता है, मतलब विशेषण और विशेष्य का। देखिए हम लोग समझेंगे विशेषण और विशेष्य किसे कहते हैं। तो जिसकी विशेषता बताई जा रही है उसे हम लोग बोलते हैं विशेष्य, जिसकी विशेषता बात के बारे में बात करते हैं, और जिससे उसकी तुलना की जाती है उसको बोलते हैं विशेषण। तो इसमें जब भी हम लोग देखेंगे किसी चीज़ की विशेषता के बारे में बात हो रही है, किसी की चीज़ के रंग रूप आकार के बारे में बात हो रही है, तो वहाँ कर्मधारय समास होता है मोस्टली। तो जैसे एग्जाम्पल हम लोग देख, देखते हैं, जैसे इन लोगों में क्या होता है कि जब भी हम लोग उसको तोड़ेंगे तो जैसे है, जो, के समान इत्यादि शब्द आते हैं। एग्जाम्पल है पद, पद कमल के समान चरण, मतलब जो है चरण है वो कमल के समान है, तो हम लोग कल बोलेंगे चरण कमल। अब जो चरण कमल है उसमें क्या कर रहा है, जो जो हमारा चरण है वो कैसा है, कमल के जैसा है। तो क्या है, चरण की विशेषता बता रहा है कि वो कमल जैसा है। तो जो चरण है वो हमारा विशेष्य हो गया, और जो कमल है वो क्या हो गया, विशेषण हो गया। ठीक है, तो जो कर्मधारय समास होते हैं उसमें उत्तर पद प्रधान होते हैं और इसमें उपमेय, उपमान या फिर विशेष विशेषण का संबंध होता है। आगे देख लेते हैं हम लोग tatpurus samas. देखिए tatpurus samas में भी उत्तर पद प्रधान होता है, लेकिन कर्मधारय और तत्पुरुष में अंतर ये है कि जो tatpurus samas होता है उसमें कारक चिन्ह पाए जाते हैं बीच में, और जो हमारा कर्मधारय समास था उसमें क्या था, उसमें हम लोगों ने देखा था कि उसमें तुलना की जाती है, विशेष विशेषण होते हैं, यही दोनों में अंतर है। जैसे राजा का कुमार, जिसको हम लोग बोलते हैं राजकुमार, अब देखिए बीच में क्या आया, विभक्ति आई है, तो ये विभक्ति क्या होगा, बाद में लोप हो जाएगा तो बन जाएगा राजकुमार। धर्म का ग्रंथ, अब इसमें भी विभक्ति आई है, तो यही अंतर होता है tatpurus samas और कर्मधारय समास में कि कर्मधारय समास में कभी भी विभक्ति बीच में नहीं आती है। तो जो tatpurus samas है विभक्तियों के आधार पर इसको कई भागों में बांटा गया है, तो हम लोग उसके भेद के बारे में बात कर लेते हैं।
तो पहला हमारा है कर्म तत्पुरुष समास, जिसको हम लोग बोलते हैं द्वितीय तत्पुरुष। इसमें क्या होता है, देखिए जो कर्म कारक होता है उसमें को की विभक्ति होती है, तो कर्म तत्पुरुष समास में क्या होगा, को विभक्ति का लोप हो जाएगा। जैसे गगन को चूमने वाला जब जब है, हम लोग इसका समास करेंगे तो जो को वर्ड है वो हट जाएगा और गगन चुंबी बन जाएगा हमारा। तो ऐसे ही हम लोग जितने भी जो कारक होते हैं उसी के आधार पर तत्पुरुष समास को हम लोग डिफाइन करते हैं। तो आगे देख लेते हैं जो दूसरा हमारा है करण तत्पुरुष, मतलब तृतीय तत्पुरुष जिसको कहते हैं हम लोग। इसमें क्या होता है, से के द्वारा जो जो विभक्ति होती है उसका लोप हो जाता है। जैसे करुणा से पूर्ण, तो जो इसमें से वर्ड है उसका विभक्ति का लोप हो जाएगा तो ये हो जाएगा करुणा पूर्ण। तीसरा है आपका संप्रदान तत्पुरुष। तो देखिए इसमें क्या है कि के लिए हम लोग पढ़ते हैं ना, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो जो के लिए विभक्ति है उसका लोप हो जाता है और हमारा शब्द जो है बन जाता है। जैसे प्रयोग के लिए साला बराबर प्रयोगशाला, तो यहाँ जो के लिए वर्ड है उसका लोप हो जाएगा तो और ये बन जाएगा प्रयोगशाला। ऐसे ही हम लोग देखिए क्वेश्चन जो है वो पूछता है कभी कभी ऑप्शन में क्या करता है कि तत्पुरुष समास न दे करके पूछ देता है संप्रदान तत्पुरुष है कि करण तत्पुरुष तत्पुरुष है कि आपादान तत्पुरुष है। तो हमें जब तक हम लोग इसको नहीं क्लियर किए रहेंगे तब तक हम लोग ऑप्शन को सही नहीं कर पाएंगे। तो देखिए जो आपादान तत्पुरुष है उसको हम लोग बोलते हैं पंचमी तत्पुरुष। इसमें क्या होता है, आपादान मतलब होता है अलगाव, तो मतलब से अलगाव होने के अभाव में जो होता है वो जहाँ भी हम लोग से देखेंगे वहाँ क्या रहेगा, आपादान तत्पुरुष समास होगा। जैसे प्रथ पथ से भ्रष्ट, अब यहाँ से वर्ड देख करके पता चल गया कि विभक्ति जो है इसमें जो कारक है वो क्या है, आपादान है, तो हम लोग बोलेंगे पठ पथ भ्रष्ट। देखिए अगला है संबंध तत्पुरुष। संबंध हम लोग पढ़ा है का के की रा रे री, ये होता है संबंध कारक में। तो वैसे ही जो का के की जो विभक्ति आती है वो क्या होता है, जब भी हम लोग समास करते हैं तो उसका लोप हो जाता है। जैसे राजपुत्र में राजा का पुत्र, तो ये जो का वर्ड है वो लोप हो जाएगा तो बन जाएगा राजपुत्र। तो हमने क्या पढ़ा है, ये पढ़ा हमने तत्पुरुष समास के बारे में। देखिए जब भी हमें तत्पुरुष समास हमेशा क्लियर होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी मैंने बताया कि संप्रदान तत्पुरुष पूछ लेगा, डायरेक्ट तो ये नहीं पूछेगा तत्पुरुष, सीधे ये पूछ लेगा कि कौन सा तत्पुरुष है, करण है कि संप्रदान है कि आपादान है, ऐसे पूछ लेता है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। आगे देख लेते हैं हम लोग। देखिए एक अधिकरण तत्पुरुष बचा हुआ है, एक अधिकरण होता है, हमने पढ़ा हुआ है अधिकरण की जो विभक्ति होती है उसमें मे पे पर वाला वर्ड आता है। तो ये क्या हो गया, जहाँ भी मे पे पर ये सब सारे शब्द होंगे उसको हम लोग बोलेंगे अधिकरण तत्पुरुष। तो जैसे शोक में मग्न, शोक मग्न, तो यहाँ क्या है, मे है, तो ये क्या हो गया आपका अधिकरण तत्पुरुष समास हो गया। देखिए एक और होता है नय समास, ये भी तत्पुरुष समास के अंतर्गत ही आता है। ये तो तीन चार प्रकार के और होते हैं, लेकिन ये जो नया तत्पुरुष समास है वो क्या होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जहाँ भी निषेध वर्ड मतलब मना करने वाला वर्ड की जो ऐसा कोई वर्ड आ जाए जिससे हमें न के न का फीलिंग आए, जहाँ मना किया गया है, तो वहाँ क्या होता है, नया समास होता है। जैसे यहाँ पे अ रहेगा, किसी शब्द में अन लगा रहेगा या फिर न रहेगा, ना रहेगा, गैर रहेगा, ये सब लगा रहेगा। जैसे हम लोग एग्जाम्पल समझते हैं अधर्म, तो अधर्म मतलब होता है न धर्म, जहाँ धर्म नहीं है तो यहाँ न निषेध वाली बात हो रही है, तो यहाँ हम लोग बोलेंगे नए समास। जैसे अनिष्ट, अनिष्ट मतलब जो अच्छा ना हो, न इष्ट, तो वही बात हो गई, यहाँ पे न वर्ड आ गया, इसका मतलब निषेध बता रहा है, मतलब गलत चीज़ बता रहा है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, आप लोग का नए समास हो जाएगा। आगे देख लेते हैं हम लोग द्विगु समास। देखिए द्विगु समास जो होता है उसमें जो पूर्व पद होता है वो संख्यावाची होता है। मैंने पहले ही बताया है जब हम लोग तोड़ते हैं समास को तो समास दो पद में टूटता है, एक होता है पूर्व पद, एक होता है उत्तर पद। तो जो द्विगु समास में जो पूर्व पद है वो क्या है, संख्यावाची होता है, मतलब ऐसा शब्द रहेगा जिससे हमें संख्याओं का बोध होता है, उसको हम लोग बोलते हैं द्विगु समास। जैसे सात सिंधुओं का समूह, अब देखिए यहाँ सप्त सिंधु, तो यहाँ सात आया ना, सात शब्द सिंधुओं का समूह, तो सब सप्त सिंधु। दो पहरों का समूह दोपहर, यहाँ दो पहर मतलब दो पहर की बात किया गया, यहाँ सात की बात कहा गया, तो ये क्या है, संख्यावाचक है। तो हम लोग जहाँ भी देखेंगे संख्यावाचक शब्द वहाँ हम लोग द्विगु समास पे टिक करेंगे। आगे है द्वंद्व समास। देखिए जो द्वंद्व समास जो होता है, पहले तो हम लोग द्वंद्व को देख लेंगे कैसे लिखा हुआ है। देखिए कभी कभी एग्जाम में आता है ना तो हम लोग द्वंद्व को गलती लिखते हैं, ऐसे लिख देते हैं द्वंद्व, ये रहता है हमारा द्वंद्व, तो ऐसे नहीं लिखेंगे, यहाँ भी ऐसे रहेगा द्वंद्व। द्वंद्व समास जो होता है उसमें क्या होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं। इसमें कभी जो वर्ड होते हैं इसमें और अथवा या की जो है बीच में इन सब चीज़ों का प्रयोग होता है, या तो आपको योजक चिन्ह देखने के लिए मिलेंगे, जैसे नदी और नाले, अब बीच में योजक चिन्ह आपको देखने को मिला मिल रहा है तो ये हो जाएगा नदी नाले। पाप पुण्य, पूर्ण तो आपको क्या हो जाएगा, पाप पुण्य में आपको बीच में हाइफन देखने को मिल रहा है। तो जब कभी भी बीच में हाइफन हमें देखने को मिले, योजक चिन्ह देखने को मिले और जो शब्द का जो अर्थ है वो अपोजिट निकले, जैसे पाप क्या है, पाप अच्छा चीज़ नहीं है और जो पुण्य है वो अच्छा चीज़ है, तो क्या है, अपोजिट दोनों का कैरेक्टर है। तो जब भी हम लोग को अपोजिट अर्थ मिले तो हम लोग बोलेंगे कि द्वंद्व समास है। आगे देख लेते हैं, देखिए ये लास्ट है बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में क्या होता है, कोई पद प्रधान नहीं होता है। इसमें क्या होता है, दो पद मिलकर किसी तीसरे पद की तरफ संकेत करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं बहुव्रीहि समास। जैसे नीलकंठ, अब नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, मतलब यहाँ नीलकंठ जो वर्ड है उसमें शिव की बात नहीं किया है, क्या कर रहा है, नीलकंठ में नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, मतलब यहाँ हम लोग को देख के नहीं लगेगा कि ये शिव की बात कर रहा है, लेकिन ये जो शब्द है वो किसी तीसरे के बारे में बात कर रहा है, अर्थात शिव के बारे में बात कर रहा है। तो अधिकतर जो भगवान के नाम होते हैं इत्यादि, ये सब क्या होते हैं, बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आते हैं। तो चलिए हम लोग एक बार रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो हमने पढ़ा था कि जो हमारा avyayeebhaw samaas होता है उसमें पूर्व पद प्रधान होता है और अव्यय होता है। दूसरा हमने पढ़ा था कर्मधारय समास, इसमें क्या होता है, उत्तर पद प्रधान होता है और उपमेय उपमान का जो है बीच में चिन्ह आते हैं। आगे है आपका tatpurus samas. tatpurus samas जो होते हैं उसमें भी उत्तर पद प्रधान होता है और कारक चिन्ह जो होते हैं वो लोप हो जाते हैं। हमने कर्मधारय tatpurus samas के बारे में पढ़ा था, कर्ण संप्रदान आपादान संबंध और अधिकरण और इसके बारे में इतने पढ़े थे हम लोगों ने, तो हम लोगों ने इसको अच्छे से पढ़ा था। आगे देख लेते हैं द्विगु समास। द्विगु समास में हमने पढ़ा था कि जो संख्यावाची शब्द होते हैं उन्हें हम लोग बोलते हैं द्विगु समास। द्वंद्व में क्या होता है, द्वंद्व में अपोजिट वाला अर्थ आता है और, और अथवा या से जुड़े होते हैं। आगे देख लेते हैं बहुव्रीहि में क्या होता है कि ये किसी तीसरे के बारे में बात करता है। चलिए हम लोग अब प्रैक्टिस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर पहला हमारा है, दो या दो से अधिक शब्दों से मिलके बने हुए नए सार्थक जिस शब्द को क्या कहते हैं। देखिए जब हम लोग पढ़े हैं, जब दो या दो से अधिक शब्द मिलते हैं, यहाँ सार्थक शब्द बोल रहा है तो क्या कहेंगे हम लोग, समास बोलेंगे। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगर यहाँ पे वर्ड दिया होता, वर्ड, तो यहाँ पे क्या होता, संधि होता। दूसरा हमारा है समास शब्द का शाब्दिक अर्थ है। देखिए समास शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या हो सकता है, संक्षेप, विस्तार, विग्रह या फिर विच्छेद। तो समास शब्द का शाब्दिक अर्थ है संक्षेप करना, किसी चीज को कम में कहना। जैसे राजा का पुत्र, राजा का पुत्र, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, राजपुत्र। तो ये संक्षेप आपका हो गया। तो जो समास होता है उसका मतलब होता है संक्षेप। तीसरा है निम्नलिखित में से कौन सा पद avyayeebhaw samaas है। मैंने पहले बताया था कि जो avyayeebhaw samaas होता है उसमें पहला पद अव्यय होता है। तो देखिए गृहागत, अब गृहागत को जब हम लोग तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा गृह को आगत, मतलब यहाँ पे tatpurus samas है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा जो प्रतिदिन है वो काफ़ी सही है। देखिए जो प्रतिदिन है उसमें हम लोग तोड़ेंगे तो ये आएगा प्रति प्लस दिन। जो प्रति है वो क्या है, जो प्रति है वो आपका अव्यय हो गया। तो ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर, जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ ही पूर्व पद तथा उत्तर पद में विशेष से विशेष विशेषण का संबंध भी होता है उसे कौन सा समास कहते हैं। तो आप लोग बताने की कोशिश कीजिए। देखिए उसको बोलते हैं बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, tatpurus samas, द्वंद्व समास। तो मैंने पहले ही बताया है जब कभी भी विशेष से विशेषण या फिर उपमा उपमेय की बात आती है तो वहाँ कर्मधारय समास होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कर्मधारय समास किसमें है। यहाँ कर्मधारय समास पूछा हुआ है तो हमें विशेष से विशेषण वाली चीज़ें खोजना है। तो देखिए चक्र पाणी मतलब चक्र को धारण करने वाला अर्थात विष्णु, तो ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा बहुव्रीहि समास। दूसरा है चतुर्युगम। देखिए चतुर्युगम में चार वाली प्रोनाउंसिएशन आ रहा है, चार वाला साउंड आ रहा है, तो इससे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका द्विगु समास, क्योंकि द्विगु जो होता है वो संख्यावाची शब्द होते हैं। तीसरा आपका है नीलोत्पलम। देखिए नीलोत्पलम जो है वो आपका सही आंसर है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, नीले रंग की आभास में करा रहा है, जो उत्पल है वो नीले रंग का है, तो कर्मधारय समास आपका सही आंसर है। आगे है माता और पिता। देखिए माता और पिता में कौन सा समास है, द्वंद्व समास है, क्योंकि माता भी अलग है और पिता भी अलग है और अपोजिट का अर्थ भी आ रहा है, तो इसमें क्या हो जाएगा, द्वंद्व समास हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं, मतलब दोनों पद अप्रधान है, वहाँ कौन सा समास होता है। तो देखिए द्वंद्व, द्वंद्व समास में क्या होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं। आगे आपका है द्विगु। द्विगु में जो आपका पहला पद होता है वो संख्यावाची होता है। तीसरा है tatpurus samas. देखिए tatpurus samas में क्या होता है, विभक्तियां आती हैं, तो यहाँ तो दोनों पद प्रधान मतलब यहाँ सॉरी यहाँ पहला आपका पद प्रधान होता है। चौथा है बहुब्रीहि। बहुब्रीहि समास में क्या होता है, अलग ही एक आपकी आइडेंटिटी होती है, किसी और के बारे में बात करते हैं, दोनों पद अप्रधान होते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जितेंद्रिय में कौन सा समास है। देखिए जितेंद्रिय में कौन सा समास है, मतलब इंद्रियों को जीतने वाला। तो हम लोग आगे देख लेते हैं द्वंद्व समास। देखिए द्वंद्व में क्या होता है, अपोजिट का साउंड आता है, तो ये तो होगा नहीं। दूसरा है बहुब्रीहि समास, तो ये बिल्कुल सही है। जितेंद्रिय मतलब जो इंद्रियों पे राज करे, मतलब किसी और चीज़ के बारे में बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। यहाँ कोई भी कारक के बारे में बात नहीं हुआ तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका गलत हो जाएगा। और कर्मधारय समास तो आपका होगा नहीं, क्योंकि यहाँ किसी चीज़ की विशेषता नहीं बताई गई है। और आप लोग एक चीज़ याद रखें, देखिए जब कभी भी आपको कन्फ्यूज़न हो कि बहुब्रीहि समास होगा कि कर्मधारय समास होगा कि द्विगु समास होगा, तो अगर ऑप्शन में तीनों चीज़ें दी हुई हैं, जैसे बहुब्रीहि भी है, कर्मधारय भी है, तो अगर आपको कन्फ्यूज़न हो रही है तो हमेशा उसका आंसर आप लोग बहुब्रीहि लगाइए, क्योंकि सब राइट आंसर बहुब्रीहि ही माना जाएगा। आगे देख लेते हैं देवासुर में कौन सा समास है। देखिए देवासुर में देव की भी साउंड आ रही है और असुर की भी साउंड आ रही है, तो ये क्या हो गया, दोनों अपोजिट है, इसका मतलब कौन सा समास होगा, द्वंद्व समास होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं देशांतर में कौन सा समास है। देखिए देशांतर मतलब देशों का अंतर। अब यहाँ पे देशों का अंतर आ रहा है, देशों का अंतर, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ का वर्ड आ रहा है मतलब विभक्ति आ रही है, तो बहुब्रीहि विभक्ति आती नहीं है, बी मतलब द्विगु में तो संख्या होता है, tatpurus samas हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। tatpurus samas में हमारा क्या होता है, विभक्ति आती है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, दीनानाथ में कौन सा समास है। अब देखिए दीनानाथ मतलब दीनों के नाथ, कौन सा समास हो सकता है इसमें आप लोग बताइए। कर्मधारय समास, बहुब्रीहि समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास। तो द्वंद्व तो होगा नहीं क्योंकि वहाँ अपोजिट का साउंड आता है, तो ये तो होगा नहीं। द्विगु में संख्यावाची आता है तो ये भी नहीं होगा। देखिए बहुब्रीहि और कर्मधारय में कंफ्यूजन है। अब दीनानाथ मतलब जो नाथ है वो बहुत ही दयालु है, उनकी कैरेक्टर के बारे में बात कर रहा है, मतलब उनकी विशेषता बता रहा है, इसलिए क्या होगा, कर्मधारय समास होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। ग्यारहवां है मुख दर्शन में कौन सा समास है। देखिए मुख दर्शन, मुख दर्शन में कौन सा समास हो सकता है, द्विगु मतलब संख्यावाची शब्द, तो यहाँ तो संख्यावाची शब्द है नहीं, तो ये गलत हो जाएगा। मुख दर्शन मतलब मुख का दर्शन, मुख का दर्शन, तो यहाँ का वर्ड आ रहा है, तो यहाँ आपका हो जाएगा tatpurus samas. ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं निम्नलिखित कौन सा बहुब्रीहि समास का सही उदाहरण है। तो देखिए मैंने पहले ही बताया है कि बहुब्रीहि समास मतलब किसी अन्य के बारे में बात करेगा, तो हम लोग उसको देख लेते हैं। निस दिन मतलब प्रत्येक दिन, तो ये तो आपका ऑप्शन होगा नहीं। त्रिभुवन है तो त्रिभुवन में तीन वाले साउंड आ रही है, तो ये आपका द्विगु समास हो जाएगा, तो ये भी हो, होगा नहीं।
आगे आपका है पंचानन और दूसरा है पुरुष सिंह। तो पुरुष सिंह जो है मतलब पुरुष की विशेषता यह है कि वह सिंह जैसा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कर्मधारय समास हो जाएगा, तो ये तो होगा नहीं। अब देखिए ऑप्शन नंबर सी बचा है पंचानन। पंचानन आपका राइट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि देखिए जो पंचानन है वो किसी चीज़ की विशेषता बता रहा है कि जो इंसान है या फिर जो भी चीज़ें हैं सामने उसके पांच सिर हैं। पंच आनन मतलब होता है पांच सिर, तो जो भी सामने है पंचानन मतलब पांच सिर है। यहाँ संख्यावाची शब्द आ रहा है लेकिन आपका क्या होगा, बहुव्रीहि समास होगा और यही राइट आंसर आपका होगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं निशाचर में कौन सा समास है। देखिए निशाचर मतलब होता है रात को चलने वाला। अब इसकी विशेषता तो यह है कि रात को चल रहा है ये, तो अव्ययी भाव तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ कोई अव्यय का प्रयोग नहीं किया गया है। कर्मधारय भी नहीं होगा। नए समास तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि नए में मतलब होता है निषेधवाचक, मतलब जहाँ भी हम लोग को किसी चीज़ के लिए निषेध का साउंड आए तो इसका हो जाएगा बहुव्रीहि। बहुव्रीहि समास है निशाचर में। देखिए निशाचर मतलब रात को जाने वाला, रात को कौन जाता है, भूत लोग जाते हैं रात को, तो हो सकता है ये भूत के बारे में बात किया गया है, तो ये हो जाएगा आपका बहुव्रीहि समास। आगे देख लेते हैं चौराहा में कौन सा समास है। देखिए चौराहा मतलब चार राहों का समूह, जहाँ चार राहें होती हैं तो यहाँ संख्या का बोध हो रहा है, इसलिए हम लोग क्या कहेंगे, द्विगु समास है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, दसमुख में कौन सा समास है। अब दस मुख मतलब जिसके दस सिर हैं, अब यहाँ भी संख्या का जो है बोध हो रहा है, तो कौन सा समास आपका होगा। देखिए दस मुख मतलब अब तो आप कहेंगे द्विगु समास होगा, लेकिन दस मुख किसके पास था, दस मुख रावण के पास था, मतलब हम लोग किसी और के ही बारे में बात कर रहे हैं, तो कर्मधारय तो होगा नहीं, बहुव्रीहि समास इसका होगा, क्योंकि इसका आंसर क्या होगा, रावण होगा, इसलिए बहुव्रीहि समास। आगे है सोलहवां, सुपुरुष में कौन सा समास है। अब देखिए सुपुरुष, पुरुष जो है वो क्या है, सु है मतलब सुंदर है, तो पुरुष की विशेषता बता रहा है, तो तत्पुरुष तो होगा नहीं, अव्ययी भाव समास भी नहीं होगा, ये होगा कर्मधारय समास आपकी, क्योंकि ये किसी पुरुष की विशेषता बता रहा है कि वह सुंदर है, सुपुरुष मतलब सुंदर पुरुष। आगे देख लेते हैं विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है। देखिए जहाँ भी विशेषण और विशेष की बात होती है, हमने पढ़ा हुआ है कि वहाँ कर्मधारय समास होगा, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है, कर्मधारय समास। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से एक शब्द में द्विगु समास है, उस शब्द का चयन कीजिए। अब देखिए द्विगु कहाँ रहेगा, जहाँ संख्या रहेगा। अब संख्या आजीवन में तो संख्या है नहीं, भूदान में भी संख्या नहीं है। ऑप्शन नंबर सी में संख्या है मतलब सप्ताह आपका सही रहेगा। ऑप्शन नंबर डी में है पुरुष सिंह, मतलब ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, सप्ताह, सप्ताह में संख्या है तो हम लोग बोलेंगे द्विगु समास है। आगे देख लेते हैं किस समास के दोनों शब्दों के समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है। अब कर्मधारय समास कब होता है, किस शब्द के समानाधिकरण करने पे होता है, tatpurus samas, द्वंद्व समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास। तो देखिए जब भी हमारा जो है समानाधिकरण की बात करता है तो वहाँ हमेशा tatpurus samas होता है। यहाँ ए रहेगा ऑप्शन, तो वहाँ क्या होता है, tatpurus samas होता है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है आपका। आगे देख लेते हैं किसमें सही समासिक पद है। अब किसमें सही समासिक पद है देख लेते हैं। पुरुष धन्वी, ऑप्शन नंबर एक है पुरुष धन्वी, दूसरा है दिवारात्रि, तीसरा है त्रिलोकी, चौथा आपका है मंत्री परिषद। तो देखिए जो सही समासिक पद है वो है दिवारात्रि, मतलब दिन और रात, दिन और रात में सही समासिक पद है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं dwigu samas का उदाहरण कौन सा है। अब देखो dwigu samas मतलब होता है जिसमें संख्या का बोध हो, तो हम देख लेते हैं अन्वय, दिन रात, चतुरानन। अब चतुरानन में चार वाला साउंड आ रहा है तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इनमें से द्वंद्व समास का उदाहरण है। अब देखिए द्वंद्व समास मतलब क्या होता है, जहाँ अपोजिट का अर्थ है, तो पीताम्बर में तो अपोजिट आ नहीं रहा है, चौराहा में आपका dwigu samas हो जाएगा, नेत्रहीन मतलब नेत्र से हीन मतलब tatpurus samas है, रुपया पैसा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, क्योंकि रुपया और पैसा दोनों क्या है, अपोजिट है एक दूसरे के, तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं avyayeebhaw samaas का एक उदाहरण यथाशक्ति का सही विग्रह क्या होगा। देखिए यहाँ पे विग्रह ही पूछ लिया है कि हम लोग इसको कैसे तोड़ेंगे, तो ऑप्शन है जैसी शक्ति, जितनी शक्ति, शक्ति के अनुसार, चौथा है यथा जो शक्ति। तो देखिए जो यथाशक्ति होता है उसका जो सब-, सबसे सही जो विग्रह होता है वो होता है शक्ति के अनुसार, शक्ति के अनुसार मतलब यथाशक्ति। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं पाप पुण्य में कौन सा समास है। अब पाप पुण्य का अपोजिट का अर्थ आ रहा है तो हम लोग देख लेंगे, कर्मधारय तो होगा नहीं, तत्पुरुष भी नहीं होगा, द्वंद्व समास होगा। क्यों? क्योंकि इसमें अपोजिट का अर्थ आ रहा है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं लंबोदर में कौन सा समास है। लंबोदर मतलब लंबा उदर, तो यहाँ पे विशेषता किसी की बता रहा है तो द्वंद्व समास तो होगा नहीं, संख्यावाची भी नहीं है इसलिए dwigu samas भी नहीं होगा। अब देखिए tatpurus samas या तो हो सकता है तो बहुव्रीहि हो सकता है, लेकिन हमने पढ़ा हुआ है कि जब कभी भी विशेषता बताता है लंबोदर हम लोग किसको कहते हैं, जिसका लंबा हो उदर, मतलब श्री गणेश के बारे में बात हो रही है, तो श्री गणेश जी के बारे में बात हो रही है तो इसका मतलब tatpurus samas भी नहीं होगा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका बहुव्रीहि समास। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, देश प्रेम में कौन सा समास है। अब देश प्रेम मतलब देश से प्रेम, ठीक, देश से प्रेम, देश से प्रेम, तो इसमें कौन सा समास होगा। देखिए देश से प्रेम, यहाँ पे क्या है, कारक आ रहा है, तो हमने पढ़ा है जब भी कभी कारक का बोध होगा तो वहाँ क्या होगा, tatpurus samas होगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं परमेश्वर में कौन सा समास है। अब देखिए परमेश्वर में कौन सा समास है ये आप लोग बताने की कोशिश कीजिए। तो देखिए जो ईश्वर है वो परम है, इसका मतलब यही होता है जो परम ईश्वर है, मतलब जो ईश्वर है वो परम है। तो द्विगु तो समझ में नहीं आता क्योंकि यहाँ पे कोई संख्यावाचक शब्द का बात नहीं किया गया है। यहाँ कर्मधारय समास होगा क्योंकि यहाँ जो ईश्वर है वो परम है, ईश्वर की विशेषता बताई गई है कि वो परम है। tatpurus samas भी नहीं होगा और अव्ययी अव्ययीभाव समास भी नहीं होगा। आगे देख लेते हैं अनायास में कौन सा समास है। देखिए अनायास में होता है न आयास, न आयास मतलब होता है अनायास। अब देखिए यहाँ पे नए tatpurus samas होगा कि द्विगु द्वंद्व होगा कि द्विगु होगा कि अव्ययीभाव होगा। अब न आयास में मतलब निषेध की साउंड आ रही है तो हम लोग बोलेंगे नया समास होगा, यहाँ पे नया समास। आगे देख लेते हैं ट्वेंटी नाइन, गौशाला में कौन सा समास है। अब गौशाला मतलब गो मतलब होता है गाय, गाय के लिए साला, के लिए घर, जिसको हम लोग बोलते हैं गौशाला। अब देखिए इसमें के लिए वर्ड आ रहा है तो आप लोग बता सकते हैं कि इसमें कौन सा समास होगा। इसमें आपको हो जाएगा tatpurus samas, क्योंकि यहाँ पे क्या आ रहा है, कारक चिन्ह आ रहा है के लिए, तो आपका हो जाएगा tatpurus samas. आगे देख लेते हैं थर्टी नंबर का क्वेश्चन, नवग्रह में कौन सा समास है। देखिए नवग्रह, अब नवग्रह में साउंड हमें क्या आ रही है, संख्या की साउंड आ रही है, और जहाँ भी संख्या होता है वहाँ क्या होता है, द्विगु समास होता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं विद्यार्थी में कौन सा समास है। ऑप्शन है तत्पुरुष, कर्मधारय, बहुव्रीहि और द्विगु। तो विद्यार्थी का मतलब होता है विद्या का अर्थी, मतलब विद्या का अर्थी मतलब विद्या को धारण करने वाला विद्यार्थी। तो यहाँ पे का आ रहा है मतलब क्या हो रहा है आपको जो है कारक का साउंड आ रहा है, और जब भी कारक का साउंड होगा वहाँ क्या आ जाएगा, tatpurus samas. तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है आपका। आगे है कन्यादान में कौन सा समास है। देखिए कन्यादान को हम लोग तोड़ेंगे तो आएगा कन्या का दान, यहाँ हम लोग तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा कन्या का दान। तो कन्या का दान मतलब यहाँ पे कारक चिन्ह आ रहा है, और जब कारक चिन्ह होता है तो हम लोग बोलते हैं कि tatpurus samas है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। देखिए आगे है थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, साग पात में कौन सा समास है। अब साग पात, देखिए साग पात अपोजिट साउंड में आ रहे हैं, इसलिए क्या होगा आपका द्वंद्व समास होगा। जब भी कोई चीज़ अपोजिट साउंड में आती है तो वहाँ क्या होता है, द्वंद्व समास होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नील कमल में कौन सा समास है। अब देखिए नील कमल यहाँ बोल रहा है, मतलब जो कमल है, कमल जो है वो क्या है, नीला है। कमल जो है वो क्या है, नीला है। तो हम लोग क्या कहेंगे, कमल की विशेषता बता रहा है, और जब भी विशेषता और विशेष की बात होती है वहाँ हमेशा कर्मधारय समास होता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं चतुर्भुज में कौन सा समास है। अब देखिए चतुर्भुज में कौन सा समास हो सकता है, आप लोग बताइए। तो चतुर्भुज में क्या होगा, द्विगु समास होगा, क्योंकि यहाँ चार वाला साउंड आ रहा है। अब ऑप्शन में तो चार द्विगु कहीं दिया नहीं है। अब देखिए चतुर्भुज क्या होता है, जो विष्णु जी होते हैं उनके भी चार भुजाएं होती हैं। तो विष्णु जी को भी हम लोग बोलते हैं चतुर्भुज। तो चतुर्भुज जो वर्ड है उसमें किसी तीसरे की साउंड आ रही है, किसी तीसरे इंसान के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो वो आपका हो जाएगा बहुव्रीहि समास। तो जो चतुर्भुज है उसमें कौन समास है, बहुव्रीहि समास। देखिए अगर इस ऑप्शन में आपका द्विगु समास भी दिया रहता तब भी हम लोग क्या करते हैं, बहुव्रीहि पे ही टिक करते हैं, क्योंकि इसका साउंड आ रहा है किसी देवी देवता के लिए, तो इसलिए बहुव्रीहि ही होगा। आगे देख लेते हैं भाई बहन में कौन सा समास है। देखिए भाई बहन, भाई बहन जो वर्ड है उसमें क्या आ रहा है, अपोजिट का आपको साउंड आ रहा है, तो जब भी अपोजिट के साउंड की बात होगी वहाँ क्या होगा, द्वंद्व समास होगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं वनवास में कौन सा समास है। देखिए वनवास मतलब वन को वास, मतलब वन को जा रहे हैं कोई लोग, तो वन को वास मतलब यहाँ पे क्या आ गया, कारक शब्द आ गया, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, tatpurus samas हो जाएगा। यहाँ ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। वनवास में क्या होगा, tatpurus samas हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, पंचवटी में कौन सा समास है। अब देखिए पंचवटी, यहाँ क्या आ रहा है साउंड, आपको साउंड आ रहा है द्विगु समास का, क्योंकि वहाँ क्या होती है, संख्यावाची होता है, तो यहाँ नए tatpurus samas तो होगा नहीं, यहाँ ऑप्शन में आपको द्विगु भी नहीं दिया हुआ है, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ बी है, क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। पंचवटी में कौन सा समास है, बहुव्रीहि, क्योंकि यहाँ तो हमें क्या द्विगु तो दिया ही नहीं है, इसलिए बहुव्रीहि हो जाएगा। आगे देख लेते हैं पीताम्बर में कौन सा समास है। देखिए पीताम्बर में कौन सा समास हो सकता है। अब जो अंबर है, अंबर मतलब क्या होता है, वस्त्र होता है। अंबर जो होता है वस्त्र होता है उसका मतलब। तो पीत मतलब होता है पीला, तो जो वस्त्र है वो कैसा है, पीला है, तो कौन सा समास यहाँ पे हो सकता है, यहाँ पे आपका हो जाएगा बहुव्रीहि समास। क्यों? क्योंकि हम लोग जो पीताम्बर है वहाँ हम लोग कर्मधारय समास भी ठीक कर सकते थे, लेकिन क्योंकि ऑप्शन में बहुव्रीहि है इसलिए हम लोग ऑप्शन को देख करके उसी के हिसाब से लगाएंगे। तो देखिए जो पीताम्बर है वो विष्णु जी पहनते हैं, इसलिए जो पीताम्बर है उस वो विष्णु जी का साउंड देता है, तो इसलिए आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। आगे देख लेते हैं नरोत्तम में कौन सा समास है। अब देखिए नरोत्तम मतलब होता है नरों में उत्तम, तो नरो यहाँ आपका हो जाएगा नरों में उत्तम, इसका हो जाएगा बहुव्रीहि। देखिए नरों में उत्तम, तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका, यहाँ में आ रहा है साउंड, तो इसका मतलब हमें क्या जो है कारक मिल गया, तो कौन सा कारक है, तत्पुरुष, तो तत् ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। देखिए नरोत्तम मतलब होता है श्री राम के लिए भी हम लोग यूज करते हैं, तो कभी-कभी क्या हो, होता है कि जब कभी भी सेंटेंस में नरोत्तम वर्ड यूज करता है तो वहाँ पे बहुव्रीहि समास सही रहता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे बहुव्रीहि नहीं है ऑप्शन में, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, tatpurus samas को हम लोग टिक करेंगे। देखिए अगला है आजन्म। आजन्म मतलब होता है जन्म से ही। अब हम लोग हम लोगों ने अगर इसको तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आ प्लस जन्म, जैसे हमने पहले एग्जाम्पल में हम लोग पढ़ चुके हैं कि आ प्लस जन्म, तो यहाँ पर हो जाएगा आ प्लस जन्म, तो ये क्या है, ये जो आ है आपका वो अव्यय है, ये टूट नहीं सकता है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, avyayeebhaw samaas, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 42, युधिष्ठिर में कौन सा समास है। देखिए ये जो युधिष्ठिर शब्द जो है वो काफ़ी बार एग्जाम में पूछता है कि युधिष्ठिर शब्द में कौन सा समास है। तो हम जानते हैं कि युद्ध में स्थिर रहने वाला युधिष्ठिर है, तो इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ बहुव्रीहि समास दिया है। देखिए हम लोग बोलेंगे युद्ध में, युद्ध में स्थिर, तो जो युद्ध में स्थिर है वो किसी इंसान के बारे में बात कर रहा है, किसी इंसान की विशेषता के बारे में बता रहा है। वैसे यहाँ कारक चिन्ह है, यहाँ tatpurus samas भी हो सकता है, लेकिन यहाँ क्या कर रहा है, किसी इंसान के बारे में बता रहा है कि जो इंसान है वो कैसा है, युधिष्ठिर है, मतलब युद्ध में स्थिर रहता है, तो इसलिए बहुव्रीहि समास इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आगे आपका 43 नंबर क्वेश्चन है, गगनचुंबी में कौन सा समास है। गगनचुंबी मतलब होता है गगन को चूमने वाला, तो यहाँ को वर्ड की साउंड आ रही है जो कि कारक को दिखा रहा है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका tatpurus samas हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका ये बी रहेगा, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं, यहाँ पे tatpurus samas आपका बिल्कुल सही है। 44 नंबर क्वेश्चन है धक्का मुक्की। धक्का मुक्की में क्या होता है, देखिए धक्का मुक्की जो होता है उसमें अपोजिट की साउंड आ रही है धक्का मुक्की में, तो इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, द्वंद्व समास हो जाएगा। जब भी अपोजिट की साउंड आती है वहाँ पे क्या होता है, द्वंद्व समास होता है। आगे देख लेते हैं हम लोग त्रिफला। त्रिफला में कौन सा समास है। अब देखिए त्रिफला, देखिए यहाँ पे तीन की साउंड आ रही है कि जो फल है वो तीन है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, द्विगु, क्योंकि ये संख्यावाची शब्द को इंडिकेट कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 46, तन मन धन में कौन सा समास है। देखिए जो तन मन धन है वो क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तन का मतलब अलग होता है, मन का मतलब अलग होता है और धन का मतलब अलग होता है। तो यहाँ तीन वर्ड भले ही दिए गए हैं, लेकिन बीच में देखिए हाइफन भी मिल गया हमें, योजक चिन्ह भी मिल गया है, फिर भी ये तीन वर्ड है, फिर भी ये क्या होगा, dwigu samas आपका होगा, सॉरी द्वंद्व समास होगा, क्योंकि यहाँ अपोजिट की साउंड आ रही है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। 47 नंबर क्वेश्चन है, चक्रपाणि में कौन सा समास है। देखिए चक्रपाणि मतलब चक्र को धारण करने वाला, चक्र को धारण करता कौन है, विष्णु जी धारण करते हैं, तो चक्रपाणि का मतलब हो गया विष्णु जी। अब हम देखते हैं कि देखो चक्रपाणि जो शब्द है वो किसी तीसरे की तरफ इंडिकेट कर रहा है, तो जब भी तीसरे की तरफ इंडिकेट करता है तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होता है, बहुव्रीहि समास वाला ऑप्शन सही होता है। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ विष्णु जी के बारे में बात किया गया है, इसलिए बहुव्रीहि समास सही होगा। आगे देख लेते हैं पाप पुण्य में कौन समास है। देखिए जो पाप पुण्य है उसमें क्या हो रहा है, अपोजिट का साउंड आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, द्वंद्व समास पर टिक करेंगे, क्योंकि जो पाप होता है उसका जस्ट अपोजिट होता है पुण्य, तो इसका द्वंद्व समास बिल्कुल ठीक होगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 49, पंचवटी में कौन सा समास है। अब देखिए पंचवटी यहाँ पे आ गया, पांच वटों का समूह। अब तो यहाँ पे संख्यावाची शब्द आ गया है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, संख्यावाची शब्द में हम लोग द्विगु समास को टिक करते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। आगे है मृग नयनी। अब मृग नयनी में हम लोग देखते हैं, देखिए जो नयन है वो किसके समान है, मृग के समान है। यहाँ सीधे सीधे क्या कर रहा है, किसी के बारे में बता रहा है कि जो नयन है वो मृग के समान है। तो यहाँ जो है किसी की तुलना की जा रही है, किसी के नयनों की जो आँख है, नयन जो है उसकी तुलना किससे की जा रही है, मृग से की जा रही है। तो यहाँ पे तुलना वाली बात आ गई, तो यहाँ पे कौन समास होगा, कर्मधारय समास होगा। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। तो ये तो था आज का वीडियो। आई होप कि आप लोगों को समास जो है कॉन्सेप्ट काफ़ी क्लियर हुआ होगा और आपने 50 क्वेश्चन के सहायता से अपने कॉन्सेप्ट को और भी क्लियर किया होगा। तो हमारे चैनल से जो बच्चे नए आए हैं वो जुड़ जाएँ और ऐसे ही हम लोग आगे वीडियोज़ लाते रहेंगे। तो इसके लिए आपको लोग को बहुत धन्यवाद। अब हम आपसे मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।